चुनाव आयोग ने उपराश्ट्टपति चुनाव की तारीक का एलान कर दिया है मोख्य चुनाव आयूखत नसीम जैदी ने प्रेस कॉन्फरण्स का रिसका एलान किया नसीम जैदी ने चुनाव कारिकरम की गोशना करते वे बताया चार जुलाई को चुनाव के लिए अधी सूच नाज जारी की जाएगी नॉमिनेशन करने की आखिरी तारी 18 जुलाई नॉमिनेशन जाज की आखिरी तारी 19 जुलाई नामांकन वापस करने की आखिरी तारी 21 जुलाई है आपको बता दें कि उपराश्ट्रपती पद का चनाव राश्ट्रपती पद के चनाव से अलग होता है राजसभा और लोगसभा के निर्वाचित और नामांकित सदस से उपराश्ट्रपती का चनाव करते हैं इस समय दोनों सदनों की कुल सदस से संख्या 790 है जो कि उपर राश्ट्रपती चुनाव में मतदान करेंगे अब सब की दिल्शस्पी इस बात में होगी कि सत्ता पक्ष किसे अपना राश्ट्रपती उमीद्वार बनाएगी रामनात कोविंद को राश्ट्रपती उमीद्वार बना कर बीजेपी ने पुरेदेश को सर्प्राइस कर दिया था अब देखना होगा कि उपर राश्ट्रपती पद के लिए किसे उमीद्वार बनाया जाता है न्यूज एक्स्प्रिस की रिपोर्ट